छत्तीसगढ़ में कई सारे प्राकृतिक और धार्मिक पर्यटन स्थल हैं, जिनमें से कुछ स्थल तो रहस्यमयी हैं। उन्हीं में से एक है सरगुजा के लमगांव में स्थित Hanuman Mandir. इस वीडियो में हम इसी मंदिर के बारे में और इससे जुड़ी मान्यताओं और कहानियों के बारे में जानेंगे। Hanuman Mandir लमगांव छत्तीसगढ़ के सरगुजा जिले में लमगांव में स्थित Hanuman Mandir में रखी मूर्ति की वजह से काफी प्रसिद्ध है। ऐसा कहा जाता है कि मंदिर में रखी मूर्ति का आकार समय के साथ बढ़ रहा है। जब इस मूर्ति की स्थापना मंदिर में की गई थी तब लगभग एक से डेढ़ फीट का था, लेकिन अब बढ़कर लगभग तीन से चार फीट का हो चुका है। इस मंदिर का निर्माण वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। इसके अलावा इस मंदिर की सबसे खास बात यह कि यहां वर्ष दो हज़ार दो से चौबीस घंटे रामचरितमानस का पाठ किया जा रहा है। साथ ही अखंड दीप प्रज्वलित किया जा रहा है। रामायण का पाठ करने के लिए चार पुजारियों को नियुक्त किया गया है, जो बारी बारी से तीन तीन घंटे तक दिन रात पाठ करते हैं। ऐसा करने के लिए इनको हर महीने पांच हजार रुपये मिलते हैं। मंदिर में हर शनिवार और मंगलवार को काफी भीड़ होती है। लोगों का मानना है कि यहाँ सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। साथ ही हर शनिवार को भंडारे का आयोजन भी किया जाता है। राम दरबार, इस स्वयं प्रकट हनुमान जी के मंदिर के सामने ही राम दरबार है, जिसमें भगवान राम, सीता, लक्ष्मण जी की मूर्ति है। साथ ही राधा और कृष्ण की मूर्ति को भी स्थापित किया गया है। इस राम दरबार में दीवारों पर रामायण से जुड़े चित्र बनाए गए हैं, जो बहुत ही खूबसूरती के साथ रामायण की कहानी को बताते हैं। मंदिर से जुड़ी कहानी, लमगांव स्थित स्वयं प्रकट हनुमान जी की मूर्ति से जुड़ी कहानी बहुत ही दिलचस्प है। ऐसा माना जाता है कि बाबा त्रिवेणी नाम के एक व्यक्ति थे, जिनके सपने में हनुमान जी ने दर्शन दिए और कहा कि वे एक पेड़ में फंसे हुए उन्हें बाहर निकालें। ऐसा सपना उनको कई बार आया। उसके बाद बाबा त्रिवेणी जी उस पेड़ के पास गए और उस पेड़ को काट कर देखा तो दंग रह गए। सच में वहां हनुमान जी की मूर्ति थी। इसके बाद मंदिर की स्थापना की और मूर्ति को स्थापित किया गया है। कई सालों बाद पता चला कि मूर्ति के आकार में भी बदलाव हो रहा है और समय से साथ बढ़ रहा है। इस बात से लोग आश्चर्यचकित हो जाते हैं और इस हनुमान जी के दर्शन करने पहुंचते हैं। सरगुजा के लुंड्रा विकासखंड के लमगांव में स्थित Hanuman Mandir तक पहुंचना बेहद ही आसान है। यह अंबिकापुर से लगभग बाईस किलोमीटर की दूरी पर है। नेशनल हाईवे तैंतालीस में लमगांव मंदिर का पहला द्वार बनाया गया है। इस द्वार से सीधे आगे लगभग ढाई किलोमीटर आगे जाने पर आप मंदिर तक पहुंच जाएंगे। आप अपने दो या चार पहिए वाहन से आसानी से पहुंच सकते हैं। इस वीडियो में हमने लमगांव के Hanuman Mandir और उससे जुड़े रोचक कहानियों के बारे में बताया है। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछें और ऐसे वीडियो देखने के लिए आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें।